So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Realme device में ऐप्स अगर शो न हो तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। ओके, जो आपका प्ले स्टोर होता है Realme device में, प्ले स्टोर में अगर ऐप शो ना हो तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो देखिए, दो तरीके से आपको इसमें प्रॉब्लम आ सकती है। पहले में क्या हो सकता है कि आपको कुछ कुछ एप्लीकेशन ही आपके प्ले स्टोर में शो न करे, इसका भी सॉल्यूशन हम आपको बताएंगे। Then अगर आपको बिल्कुल भी एप्लीकेशन शो नहीं करती तो इसका भी सॉल्यूशन हम आपको बताते हैं। ठीक है, तो देखिए पहले बात करते हैं कि अगर कुछ कुछ एप्लीकेशन आपको शो ना हो तो इसका रीज़न क्या होता है और इसका सॉल्यूशन क्या है। तो कुछ कुछ एप्लीकेशन ऐसी होती है हाँ, जो कि आपके कंट्री में अवेलेबल नहीं होती, तो उसकी वजह से वो आपके फ़ोन में शो नहीं करती। सेकेंड रीज़न इसका बड़ा ये रहता है कि कोई कोई एप्लीकेशन आपके फ़ोन के वर्जन के हिसाब से अवेलेबल नहीं रहती, तो उसकी वजह से भी आपको वो एप्लीकेशन प्ले स्टोर में शो नहीं करती। ठीक है, आपको इनका रीज़न पता चल गया। और सेकंड, अगर आपके प्ले स्टोर में बिल्कुल भी एप्लीकेशन शो नहीं करती तो सिंपल आप क्लिक करेंगे अपने Realme device की सेटिंग्स पे, उसके बाद आप क्लिक करिएगा ऐप्स पे, ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करें और यहाँ पे हम सर्च कर देंगे गूगल प्ले स्टोर। ठीक है, then storage uses पे क्लिक करें और सिंपल आप इसका एक बार डाटा क्लीन करें। जब आप इसका डाटा क्लीन करेंगे और फिर दोबारा ओपन करेंगे तो डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ओके, तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.